Good morning everyone. Civilstap weekend एक नया batch अनाउंस कर रहा है नाइन्थ ऑफ मार्च से। ये batch काफ़ी ज़्यादा अप्रोप्रिएट रहने वाला है वे लोग जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, जिनको पूरे वीक के अंदर अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करने का टाइम नहीं मिल पाता, या वे लोग जो अभी कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं जिनके पास पाँच दिन अपने टाइट रहते हैं कॉलेज के अंदर, तो सैटरडे और संडे के हिसाब से ये batch रखे गए हैं। ये batch HPAS 2025 और 2026 को टारगेट करते हुए चलेंगे। तो जो विद्यार्थी अभी अपने थर्ड सेमेस्टर थर्ड ईयर के अंदर हैं, सेकंड ईयर के अंदर हैं, उन लोगों के लिए काफी ज्यादा अप्रोप्रिएट ये batch रहने वाला है। वीकेंड ऑफलाइन ये batch है, हमारे सेंटर चंडीगढ़ से चलेगा और ये ऑनलाइन भी है। इसमें लाइव आप ऑनलाइन भी क्लासेस को देख सकते हो। आप कहीं पर भी किसी भी कॉलेज में हिमाचल के या हिमाचल से बाहर पढ़ रहे हैं तो वहां से भी इन बैचेस को एक्सेस किया जा सकता है। इस batch की आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेलिंग जानेंगे किस तरह से HPAS एग्जामिनेशन को वीकेंड कॉलेज गोइंग के साथ साथ कैसे हम परस्यू कर सकते हैं। ये कुछ एक हमारे विद्यार्थी थे जिन्होंने कॉलेज के दौरान ही अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट किया और बहुत कम कॉलेज के अंदर तैयारी करने का एक बहुत बड़ा बेनिफिट रहता है कि कॉलेज में अगर हम अपनी तैयारी को स्टार्ट करते हैं तो जो हम कॉलेज के बाद दो से तीन साल हमारी इस प्रिपरेशन में लगते हैं वो कॉलेज के दौरान ही दे दिए जाते हैं। ताकि जैसे हम यहाँ एग्जांपल लेते हैं कि ये हमारे ही स्टूडेंट है, last year H P N T examination में रैंक फोर अनमोल का आया और फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर इमीडिएटली कॉलेज के बाद ये पेपर क्वालिफाई हुआ। अर्जुन एनटी है ना, और लास्ट ईयर ही इनका रैंक आया, पैक से पास आउट है, तो फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर पेपर को क्वालिफाई किया है बिकॉज क्योंकि इन्होंने कॉलेज के टाइम ही तैयारी को स्टार्ट किया था। तो कॉलेज में तैयारी को स्टार्ट करने का बेनिफिट क्या है कि अर्ली एज में आप इन जॉब्स के अंदर एंटर कर सकते हो। इस batch के अंदर हम लोगों ने प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस को कवर करना है और इसको कवर करने का जैसे हम लोग एक बार बार एक शब्द बोलते हैं कि अगर तैयारी को करना है तो एक सही स्ट्रेटेजी, डायरेक्शन और प्रोसेस को हम लोग फॉलो करेंगे। तो प्रोसेस इसमें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसी प्रोसेस को आज हम लोग डिस्कस करेंगे किस तरह से तैयारी कॉलेज के टाइम पे अगर एक सटीक प्रोसेस से चला जाए तो आपको कभी भी तैयारी का बहुत ज्यादा वेट या भार भी महसूस नहीं होगा और आपकी तैयारी बहुत ईजिली होती चली जाएगी। तो इन बैचेस के माध्यम से प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस को हम लोग कवर करेंगे। सिंपल प्लान ऑफ एक्शन क्या है कि हमने इस पूरी प्रिपरेशन को तीन स्टेजेस में डिवाइड कर दिया। उससे आपके दिमाग में क्लैरिटी रहेगी कि कैसे कैसे ये तैयारी हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे। पहली स्टेज है जिसमें हम कहते हैं कि अपने बेसिक्स को ब्रश अप कर लीजिए। बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हमेशा ब्रश अप किया जाता है। तो ये इसलिए है ताकि आप जब क्लासेस में बैठे तो before directly entering into the classes आप लोगों का एक अच्छा फंडामेंटल बेस तैयार हो। उसी बेस के ऊपर हम आगे के कॉन्सेप्ट की बिल्डिंग बनाएंगे। अब लेकिन ये जो बेसिक फंडामेंटल स्टेज है इसके अंदर क्योंकि आप लोग अभी ग्रेजुएशन में हैं और नॉट नेसेसरली कि हर किसी ने ट्वेल्थ तक आर्ट्स पढ़ा होगा, तो प्रॉब्लम क्या है कि हमने एनसीईआरटी ही पढ़ानी है बेसिक लेवल पे, लेकिन वो एनसीईआरटी इसलिए पढ़ाई जा रही है और उसका ऑब्जेक्टिव होगा सिविल सर्विसेज रेदर देन जैसे हम लोग सिक्स्थ में एनसीईआरटी पढ़ते थे सिक्स में जब एनसीईआरटी पढ़ते थे तो उसका ऑब्जेक्टिव होता था कि पेपर देना है और पेपर को क्वालिफाई कर लेना है, इससे ज्यादा उसका कोई लार्जर ऑब्जेक्टिव नहीं था। ऊपर से जैसे एनसीईआरटी पढ़ाई जाती है वो रेदर देन रटवाई जाती है, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग नहीं की जाती। इसी के लिए हमने एक फ्री सीरीज लॉन्च करी है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, या हमारी ऐप civilstap himachal में आप टाइप करेंगे Aarambh, double A R A M B H, Aarambh series, इसको डायरेक्टली आप एक्सेस कर सकते हो ऐप से भी। फ्री सीरीज है, इसमें हमने सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटीज पढ़ाई हैं। पांच सब्जेक्ट्स कौन कौन से? History, geography, polity, economy and science. ये पांच सब्जेक्ट हमने सिक्स टू ट्वेल्थ पढ़ाए हैं, बेसिक लेवल पे पढ़ाए हैं, ताकि जब आप क्लासेस में बैठे, आप मान लीजिए ज्योग्राफी का आपका batch शुरू होने वाला है और आप क्लासेस में जब बैठेंगे तो उससे पहले आपने एटलीस्ट ज्योग्राफी का एक बहुत अच्छा ओवरव्यू और कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लेकर आएंगे, ताकि क्लासेस में आप ज़्यादा रिसेप्टिव हो जाएंगे with the passage of time. तो इस तरह का ये batch है, तो ये फ्री batch है, इसमें लेक्चर्स आपने देखने शुरू कर देने। आपकी कन्वीनियंस के लिए पहले इसमें आपने एंशिएंट इंडिया से शुरू करना है, क्योंकि जो आपका 9th march को batch स्टार्ट होगा उसमें पहले हमने एंशिएंट एंड मिडीवल इंडिया ही पढ़ाना है। तो ये बेसिक होता है, यहीं से आप अपने इस batch को शुरू करेंगे। तो आप इसी एनसीईआरटी सीरीज को यहां से शुरू करेंगे ताकि आप जब क्लासेस में बैठे आपको पहले से ही बात समझ आनी शुरू हो जाए। फ्री लेक्चर सीरीज है, धीरे धीरे ये आपको साइमल्टेनियसली देखनी है। जब आप बैचेस में एनरोल करते हैं तो बैचेस में एनरोल करने से पहले मैं आपका एक डिटेल्ड इंडक्शन सेशन लेता हूं, जिसमें मैं बताता हूं तैयारी करने का सटीक तरीका क्या होगा। उस तरीके से अगर हम तैयारी को करें तो ये तैयारी आपके लिए ज्यादा रेलिवेंट होनी शुरू हो जाती है। दूसरी स्टेज आती है जब आप हमारे पास बैचेस में एनरोल होते हैं, उस स्टेज को बोला जाता है basic understanding and concept building. तो ये जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग है जिसमें हम हैवी कॉन्सेप्ट को ले डाउन करेंगे और आपको टोटल 18 सब्जेक्ट्स इसमें पढ़ाए जाते हैं। सब्जेक्ट्स कौन कौन से 18? जीएस के सब्जेक्ट्स हैं, फिर उसके बाद आपके तीन CSAT, English, reasoning and mathematics, वो भी हम आपको पढ़ाएंगे। तो कंप्लीट ये 18 सब्जेक्ट्स आपको अगले डेढ़ साल के अंदर पढ़ाए जाते हैं, जिसको बोला जाता है डेवलपिंग अंडरस्टैंडिंग। इसी को बहुत डिटेल में हम लोग कवर करते हैं। कैसे कि इसी के अंदर हम लोगों ने आपको एक स्टडी मटेरियल का सेट देना है, जिस स्टडी मटेरियल के सेट में टोटल 24 बुक्स आती हैं। इन 24 बुक्स में से, जो कि काफी रेलिवेंट है आपके एग्जामिनेशन में, इन 24 में से जो फोर्टी, थर्टीन बुक्स हैं ये आपको अगले डेढ़ साल में पढ़ा दी जाएंगी। 13 बुक्स इसमें से कवर की जाएंगी। कैसे कि इन्हीं बुक्स के अंदर आपको प्रीलिम्स और मेंस सारे सिलेबस को कंप्लीट किया जाएगा। इसी डेढ़ साल के अंदर आपको सीसैट भी पढ़ाया जाएगा और जनरल स्टडीज भी पढ़ाया जाएगा इन बुक्स के माध्यम से। उसी के साथ साथ अब जैसे ही आपने ये किताबें पढ़ ली, आपका एक बेसिक तैयार हो गया और आपको क्लासरूम में लेक्चर्स मिल गए। आपने इन किताबों को पढ़ के और लेक्चर से अपने नोट्स भी बना लिए। अब आपकी सेकंड स्टेज, जो ये वाली स्टेज थी, ये अच्छे से कवर हो गई, that is developing understanding. ये टोटल 1.5 इयर्स की स्टेज है, जिसमें हम लोग काम क्या करेंगे, Notes making and concept building, ये स्टेज टू। तो हमने इस पूरे प्रोसेस को मल्टीपल स्टेजेस में तोड़ दिया। अब देखिए ये स्टेज टू, अब हम तैयार हो गए हैं स्टेज थ्री में जाने के लिए, जिसमें जो हमने पढ़ लिया केवल उसको पढ़ के भूलना नहीं है, उसकी करनी है रिवीजन और क्वेश्चन की करनी है बहुत सारी प्रैक्टिस। तो इसका तरीका क्या है क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने का, कि इसी के अंदर हमने देखा कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों को अलग तरीके से केटर किया जाएगा, क्योंकि अकेला ही ऐसा एग्जामिनेशन है जिसकी अप्रोच बहुत डिफरेंट है। ये ना तो आईआईटी जैसा है ना ये नीट जैसा है। इसमें प्रीलिम्स है, फिर इसमें सब्जेक्टिव मेंस है, फिर इसमें इंटरव्यू स्टेजेस है। हर स्टेज की डिमांड बिल्कुल डिफरेंट है। उसी के लिए हम लोगों ने प्रीलिम्स के लिए सेवन बुक्स का एक सेट है। इन सेवन बुक्स के सेट के अंदर टोटल 5500 प्लस क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर दिए रखे हैं, ताकि आप इससे प्रीलिम्स को अपना बिल्कुल क्लीन शॉट में क्लियर कर सको। इसी के साथ साथ मेंस की हमने चार किताबें इसके अंदर दी हैं, ताकि आप बिना आंसर राइटिंग के आपका ये पेपर नहीं निकलता, तो ताकि आप डिटेल में आंसर राइटिंग कर सको, इसके लिए चार किताबें दी हैं। ये किताबें और को कब प्रैक्टिस करना है, ये टोटल ग्यारह किताबें, इन किताबों को कब प्रैक्टिस करना है, मेंस जब आपकी स्टेज थ्री शुरू हो जाएगी, that is value addition. Value addition का मतलब क्या है कि आप अपने लेक्चर्स को रिवाइज करेंगे और साथ में इन किताबों को अब इन किताबों से प्रैक्टिस करते हुए जो भी आपके लूप होल्स हैं उनको एलिमिनेट करते हुए पॉलिशिंग पे ध्यान देंगे। फिर थर्ड स्टेज के अंदर ही जो ये वाली स्टेज थी वैल्यू एडिशन, फिर इसका सेकंड एस्पेक्ट आता है। अब आपने रिवाइज कर लिया, प्रैक्टिस कर ली, अब आता है टाइम असेसमेंट का, कि जो भी आपने पिछले डेढ़ साल में पढ़ा था उससे हम ये असेस करके देखें before directly entering into the test कि अब हमारी खुद का लेवल कितना अचीव हो पाया है। इसी के लिए हमने एक डिटेल टेस्ट सीरीज का प्लान आप लोगों के लिए बनाया होता है, जिसके अंदर मोर देन हंड्रेड टेस्ट होते हैं, मोर देन हंड्रेड टेस्ट। इन टेस्ट के अंदर हम लोग प्रीलिम्स और मेंस दोनों को टारगेट करते हुए आपकी असेसमेंट करते हैं और उसी के बेसिस पे हम देखते हैं कि किसी को अगर रिवीजन की जरूरत है तो उसको एक स्पेशल रिवीजन batch बिना किसी कॉस्ट के हम लोग ऐड करते हैं, ताकि आपने पिछले डेढ़ साल में जो पढ़ा है उसको क्विकली दो महीने के अंदर रिवाइज भी करवाएंगे। तो इस तरह का ये batch है एंड टू एंड। इसको हमेशा क्या किया जाता है कि तैयारी को हमेशा करो end to end. End to end का मतलब है कि आपके पास इस तैयारी को स्टार्ट करने से पहले एक प्रोसेस जरूर होना चाहिए, क्योंकि इस तैयारी में कई सारे बच्चे इसको स्टार्ट करते हैं, पचास हजार से ज्यादा बच्चे इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं और इसके अंदर अगर टोटल नंबर ऑफ सिलेक्शन जो कि कल ही रिजल्ट आया है तो आप देखोगे बत्तीस हजार बच्चों ने इस बार फॉर्म को फिल किया था और टोटल जो सिलेक्शन हुआ है केवल सात बच्चों का हुआ है। तो इसका मतलब क्या, बहुत कॉम्पिटिटिव पेपर है, तो एंड टू एंड प्रोसेस बनाएंगे तो ये पेपर क्वालिफाई हो पाएगा।
इसी पेपर में जितने भी फैकल्टीज आप लोगों को पढ़ा रहे हैं उनके डेमो लेक्चर जरूर देखने हैं आपने, Aarambh सीरीज जरूर देखनी है। उसी के लिए आपने नीचे डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके ये जो सारे डेमो लेक्चर्स हैं जिसमें सारे फैकल्टीज ने पढ़ाया है उन सबके डेमो लेक्चर देखने के बाद ही आपने रजिस्ट्रेशन करवाना है। रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिख जाएगा, वहां पे कॉल करके आप रजिस्टर करवा सकते हैं और फिर आपने इस batch में एडमिशन लेनी है। इसके अलावा अगर आपने मेरे से बात करनी है, आपके पेरेंट्स ने कोई भी बात करनी है, तो ये हमारे ऑफिशियल नंबर है, आप डायरेक्टली मेरे साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से ये batch चलेगा जो कि वर्किंग प्रोफेशनल या कॉलेज गोइंग स्टूडेंट के लिए काफी ज्यादा अप्रोप्रिएट रह सकता है, राइट। चलिए, thank you everyone.